हेलो शुडिंट्स हाव आर यूटूब चैनल पंकर फिजीस गुलाटी शुडिंट्स आपको इस चैनल पर नाकेवल ग्रेजुएशन फिजीस के टॉपिक्स की सबसे असान एक्पेनेशन देखने को मिलती है बलकि आपको सब्सक्राइब बताया जाता है कि आपको एक्जाम म आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे बी एक और इंपॉर्टन टॉपिक के बारे में जिसका नाम है हाल अफेक्ट फिरीज के अंदर बहुत इंपॉर्टन अफेक्ट माना जाता है क्योंकि इसकी बहुत सारी एप्लिकेशन से जैसे कि अगर आपने किसी सबसांस में न दूसरी जो अप्लिकेशन है इसकी किसी सबस्तांस के अंदर नंबर ऑफ चार्ज करियर्स पर जोल्यूम कितने प्रेजेंट हैं उसको भी हम डिटरमाइन कर सकते हैं यूजिंग हाल अफेक्ट और हाल अफेक्ट को मेजर करने के लिए इस्तिमाल किया जा सकते हैं देखिए तो हाल अफेक्ट को समझने के लिए आपको एक डाइग्राम को समझना पड़ेगा वो डाइग्राम अगर आपको समझ आ गया तो हाल अफेक्ट क्या होता है वो आपको अपने आप समझ आ जाएगा तो सबसे पहले देखते हैं कि हाल अफेक्ट का जो वरकिंग है जो डाइ ली है वो स्मॉल्टी ली है और जो इसकी विट्थ ली है वो डब्ली ली है तो निकी सुनेंट्स उन्होंने क्या किया इस करनेक्टिंग स्लैब को एक एक्स्टर्नल बैट्री से जोड़ दिया जिसका फोस्टेव टरनल होगा जोएसे घोपर लंती है यह यहां पर आपस्ट्रेशन लाख होती है वह सब्सक्रांज में इना झारत to the flow of electric current अगर electric current इधर जा रहा है तो electron जो है वो इधर जाएंगे फिर उन्होंने क्या किया उन्होंने magnetic field apply कर दिया perpendicular to the direction of the current current हमारा x-axis तरफ जा रहा था positive x-axis तरफ जा रहा था यह देखे यह हमारी magnetic field apply कर दिया इस magnetic field की वज़ा से इन charge carriers के उपर force लगेगी charge carriers जो है जो electrons है यहाँ पर वो कहां move कर जाएंगे अगर हम flaming left and true लगाएं यहाँ पर तो charge carriers जो है वो इधर move कर जाएंगे सारे इस face के उपर तो यहाँ पर negative charge आ जाएगा तो कि electrons carry negative charge तो यहाँ पर negative charge आ जाएगा तो face ABCD जो है slab का वो negatively charge हो जाएगा और जो इसका opposite face है A prime B prime C prime D prime वो हो जाएगा positively charge तो देखे यहाँ पर positive charge develop हो गया यहाँ पर negative charge develop हो गया तो students इसका मतलब क्या है यहाँ पर एक electric field develop हो जाएगा जिसके दिरेक्शन जो होगी positive to negative के तरफ होगी ऐसी इलेक्ट्रिक field develop हो जाएगा means z axis के along electric field develop हो जाएगा और यह जो electric field develop होगा इसी को हम hall field कहते हैं और जो electric field की direction होगी वो perpendicular होगी किसके current के भी perpendicular होगी जिस direction में current flow कर रहा है उसके लिए आपको बना के आणा है तो आए है कि अगरा आपको कोशन आता है तो आप चूरी में क्या लिखके आएंगे स्थर्टिंग में और फिर आप कैसे उस हॉल वोल्टेज को निकालेंगे उसका एक्सप्रेशन और साथ हम हाल कॉफिशेंट की वैल्यू भी निकालेंगे तो आईए देखने स्टूडेंट थियोरी में आप क्या लिखके आएंगे ऍट वाइच्छतिट ब्रफेसर ईएच हॉल इन एटी नाइटी सेवन यह उन्होंने क्या किया था उन्होंन एक यह ने प्रक्टिक ग्नेक्टिक बेसे करेंट के वह वो पॉस्टिटू नेगटिग में इस दिरेक्शन में फ्लूव होना शुरू हो गया था तो सारी इलेक्ट यह हमारे जो चार्ज करेंस हैं इस कनेक्टिंग सलइब कर दिया इस डिरेक्शन में तो उन्होंने क्या देखा कि इन चार्ज करेंस के ऊपर फोर्स लगती है और उस फोर्स की वज़ाते चार्ज करेंस हो जाते हैं यह चार्ज करेंस जो है इस तरफ लगेगी इस साइड लगेगी तो यह सारे लेक्ट्रों जो है वह फेस ए बी-सी-डी की तरफ डिफ्लेक्ट होने शुरू हो जाएंगे तो यहा पर नेगटिव चार्ज जो है वह वह डेवलप हो जाएगा तो इसके अपजिए हो जाएगी electron के और यहाँ पर access हो जाएगा electron का तो positive charge और negative charge हो जाएगे means यहाँ पर एक electric field induce हो जाएगा और यह electric field induced होगा वो applied magnetic field के perpendicular तो हो गई होगा साथ इस moment of current के means direction of current के भी perpendicular होगा इसलिए इस electric field को transverse electric field बोला जाता है तो transverse electric field develop किया जा सकता है जब अगर आप magnetic field apply कर दे किस direction में perpendicular to the direction of current के अगर आप magnetic field apply कर दे किसी इस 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 हो हम बोलते हैं हाल अफेक्ट इस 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 हो गई होगा था साहता हम इने अप्लाई किया है उसके पर प्रेंट्री हो गा अगर करेंट पॉस्तििफ एक्सिफिज्स में जा रहा है में अगर हम ने वाइं आप्लाई किया है य द्रक्षिंट उप्लाई किया है तो जो हमारा electric phone develop होगा वो जैड एक्सिस के अलउंग होगा और जुकमताइब लिए बात करेंगे औरीजन क्या है है र Clapte है अब हम बात करेंगे क्या है आकिएस होगा क्या है हुआ इसके लिए थ्यूरी लिखेंगे उसके लिए आपको जो चाहिए वह आपने लिखेंगे आपको पॉस्टिव लेना पड़ेगा नेग्टिव लेना पड़ेगा तब करण जो है वह पॉस्टिव लेक्स की तरफ फ्लो करेगा करेंगा करेंगे कर दिया तो इसके बात की जो थ्यूरी है और इसकी बात की जो नेशन है डेरिवेस्ट है वह दहिए अंदर देखेंगे नक्स सक्षेन चे अंधर तो तो सुनएंगे लास सक्षेन में देखा कि जो करू पॉस्टिव अप्लाइग किया था तो आधे लिखते हैंगे और कैसे ओरिजन ओव ओलfon को आप एक्स्प्लेंड करेंगे दा फ्री तो electron जो है वो negative exelection की तरफ move करेंगे these free electrons will experience force f is equal to qv cross b is equal to minus ev cross b due to applied magnetic field b vector देकि students यह है charge करेंगे इस की ओपर है negative charge हर एक electron के पास negative charge होता है और यह इस तरफ move कर रहे है negative exelection की तरफ move कर रहे हैं और जिस velocity से यह negative exelection की तरफ move कर रहे हैं उसको हम बोलते है तो क्योंकि यहां पर क्योंकि यहां पर आप किया हुआ है वाइं पर अप्लाइक यहां इनको रिशी के Police लगेगी वहार zost लगे पर चार्ज होता है वह माइनस ही होता है और यहाँ पर डिफ्ट विलॉस्टी ऑफ एलेक्रों के बराबर लेंगे आप की जगा वी डी वेक्टर पूट करेंगे इंटू बी वेक्टर तो स्टुडेंट्स आए देखते हैं क्या होगा इस फोर्स पे करण और डिफ्लेक्टि ट यौहाँ पर इस फेस के ऊपर डिफिशेंशियो जाएगी लेक्र्ण की तो यहाँ पर पॉस्टिफ चार्ज लाणज हो जाएगा ऑट का मतलब यह है कि यहाँ पर पोटेंशल डिफ्रेंस हो जाएगा इन दोनों फेसिस के बीच में फेसिस ए-दाइस-दाइड दैस एंट ABCD की बिजमें potential difference develop हो जाएगा और इसी potential difference को बोलते हम हाल voltage VH तो आगे इसमेंट देखने क्या होगा इट makes face ABCD negative and face A prime B dash prime C dash C dash D dash आग इसको आप dash भी बोल सकते हैं और prime कुछ भी बोल सकते हैं इसको मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ इसको मैं A dash B dash T dash D dash भी बोल सकता हूँ वो positive हो जाएगा तो face ABCD negative हो गया और face A prime B prime C prime D prime जो है वो negative हो गया क्योंकि यहाँ पर electron accumulate होगे यहाँ पर electron की deficiency हो जाएगी उसकी वज़से क्या होगा as a result of potential difference or whole voltage VH is produced between these two faces तो इन दोनों faces के बीच में potential difference develop हो जाएगा यहाँ पर excess of electrons होगे यहाँ पर deficiency होगी यहाँ पर negative charge आ गया positive charge आ गया means यहाँ पर potential difference induced हो जाएगा तो students आगे देखते हैं और इसी को गोलते हम हाल voltage VH the ratio of whole voltage VH to the width of slab W along Z direction gives whole field तो whole voltage को हमें पता लगया क्या होगा जो potential difference इन दोनों faces के बीच में double up हुआ उसको हमने whole voltage नाम दे दिया विएच नाम दे दिया तो हाल field क्या होगा? E h कितना होगा तो E h के लिए अगर आपको e h निकालना है तो e h को निकालने के लिए को क्या करना पड़ेगा VH को divide करना पड़ेगा किसे this width W से divide करना पड़ेगा जो की z ड्रक्शन के along है क्योंकि electric field जो है हाल फील्ड जो है जो पोटेंशल डिफरेंस डेवलप हुआ है वो जैड डिरेक्शन की तरफ डेवलप हुआ है तो अगर आप व एच को डव्यू से डिवाइड कर देवाइड कर देथे हैं जैड डिरेक्शन के अलॉंग वाली तो आपको हॉल लेक्ट्रिक फिल्ड मिल है तो आगर देखते हैं एक्सप्रेशन फॉर हॉल वर्टेज हमें वी एच की वैल्यू निकालनी है तो वी एच की वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा यहां पर चार्ज के इसको पर आप दो-दो फोर्स लग रहा है और एक फोर्स जो टू ट्रांसवर् किसी भी चार्ज पार्टिकल में रखो तो भी उसको पर फोर्स लगती है और किसी भी चार्ज पार्टिकल में रखो तो उसके लिए उसको पर भी फोर्स लगती है उसके इसमें भी और दोनों फोर्स को जो वैल्यूस होती है वो डिफरेंट होते है आए देखते है क्या मैं वो e लेंगे हैं यहाँ पर हम साइन की बात नहीं करेंगे फोर्स के महने चूड ले रहे हैं यहाँ पर तो ड्रिफ व्लॉस्टी लेंगे वी की जगा और बी और साइन नाइटी क्योंकि लेक्ट्रॉंस इदर आ रहे हैं और मेनेटिक फिल्ड प्रपेंडिक और डिरेक्शन म कितना है एलेक्ट्रों के ओपर E और E कुणसा लेंगे आप हॉल लेंगे जो ट्रांसबर एक्ट्रिक फिल्ड डवलक हुआ है जिसको हम एह से डीनौट करते हैं तो यहाँ पर आप एह लिखेंगे यह हमारी सेकंड एक्ट्रॉवेशन है तो नेक्स अपर हम क्या करेंगे इ जब इक्लिम आ जाएगा तो electron के ओपर लगने वाली electric force and magnetic force के जो magnitude है वो बराबर हो जाएगा तो इन इक्लिम क्या होगा force due to magnetic field and force due to electric field जो है वो बराबर हो जाएगा अभी मैं पिछले section में fb की value find की थी वो कितनी निकली थी e vd b निकली थी और force due to electric field कितनी निकली थी electron के ओपर e into e h निकली थी e h यहाँ पर hall field है तो students यहाँ से आप e से e कार सकते हैं और vd की value आजागी यहाँ से वो आजागी e h upon b यह हमारी third equation है देकि students हम जाते हैं कि जो electric current है किसी भी connector के अंदर यहाँ निकलेंगे आप length into breadth करके हमारी जो length यहाँ पर होगी वो w होगी और जो breadth होगी यहाँ पर t का काम करेगी तो w into t करेंगे अगर आप इस width को इस thickness t से multiply कर देंगे तो आपको area for section मिल जाएगा इस slab का तो area for section is equal to w into t तो a की जगा आप w into t put करेंगे और यहाँ से वीडी की वाज़ेंगे जो के निकल गयाएगी आई upon w t into n e यह हमारी fourth equation है तो यहाँ से भी वीडी की value निकली हुए e h upon b और यहाँ से भी वीडी की वाज़ेंगे आई upon w t ne तो दोनों equations को compare करेंगे comparing three and four तो e h upon b के यह हमारी side है दोनों की थार्ड और fourth equation की left hand side same है तो right hand side हम equate कर रहे हैं equal रख रहे हैं तो e h upon b पैसे हमने इसकी right hand side रखे is equal to i upon w t into n e यह हमारी fifth equation होगी तो इसके बास की थोड़ी सी derivation रह गई है वो हम देखेंगे next section के अंदर तो students finally हम आ चुक है last section में जिसमें हम देखेंगे बाकी बच्ची हुई derivation और साथ में देखेंगे कुछ applications of hall effect students last section में हमने e h upon b की value निकाली थी जो की निकल कहती i upon w t into n e यह हमारी fifth equation थी बट जो hall field का जो formula होता है e h का जो formula होता है वो होता है hall voltage v h divided by width of the slab means w w थी width of the slab जो की direction के along थी तो e h की value होती है v h upon w यह है definition hall field की it is a ratio of hall voltage to the width of the slab तो यह हमारी sixth equation है तो हम sixth equation को फिफ्ट में डालेंगे means e h की value है v h upon w यहाँ पर डालने वाले है using six in five तो v h upon w e h की जिगा में लिख दिया है यह वालब भी तो हमारा already यह है equal to i upon w t into n e तो यहां से one upon n e अलग कर देते हैं और यहां से w so w आप card भी सकते हैं तो w so w cancel हो जाएगा उसाथ में v h की value निकल गाएगी बी ऊपर चला जाएगा और one upon n e को आप अलग रखिए इसको बोलते हैं को इस ब्रेककर टरम को हम बोलते है हाल अपंशचे रॉन अपन एजैकर Gay reduce 1n iq कर निकाल सकते हैं वह अपन एक यह को रखिए व आदिवाट्र लग्तविएज हुआ ऑजाएगा व यह व Lindsay इंटू T divided by B into I, तो one upon any को hal coefficient बोला जाता है, तो students, hal resistance भी एक term होती है, रह जिसको हम बोलते है, hal voltage divided by current, तो V upon I जो होता है, वो R के प्रापर होता है, तो students यहां से VH upon I की value निकाली जीए, I को upon में लियाए हैं तो VH upon I की value क्या जाएगी, B divided by N into E into T, तो VH upon I means RH की value निकाली वो निकाली वो निकाली वो निकाली वो निकाली वो निकाली तो यहां तक करने हैं, आपने mathematical derivation या आपकी hal voltage है, या आपका hal coefficient है, या आपका hal resistance है, तो सारी गर्री जों हम यहां से निकाल सकते हैं, आईए लेखते हैं, कुछ applications of hal effect की, can be determined by using hal effect, N की value निकाल सकते हैं, हम यहां से N की value निकाल सकते हैं, अगर आपको VH की value पता है, B पता है, I पता है, T पता है, E तो हम यहां से number of charge करेस्ट पर युन वो निकाल सकते हैं, कि जिसे substance के अंदर, hal effect can be used to measure magnetic fields, B की value निकाल सकते हैं, बागी सारी चीजे known हैं, तो आप वहां से भी B की value निकाल सकते हैं, जिस device के द्वारा magnetic field मेजर किया जाता है, उसको गॉस्मेटर बोलते हैं, उसकी जो working होते हैं, वो हॉल effect पर based होती है, हॉल effect can be used to determine drift velocity, VD of charge के जिस्ट यहां से आप VD की value भी निकाल सकते हैं, तो students यह हैं आपको आज की derivation जो है, वो समझ आई होगी, मिलेंगे किसी और वीडियो में, till then, thank you so much.